नमस्कार दोस्तों मैं अनुज आप सभी लोगों का फ़ंड लेन बाई अनुज ओफिशल यूटीब चैनल पर स्वागत करता हूँ तो दोस्तों RRB NTPC Group D Level 1 का जो एक्जाम है उससे रिलेटिड एक बड़ी खबर आपके लिए निकल के आ रही है अजसे रिलेटिड जितने भी जो परिक्षाई थी वो सारी आपकी रद कर दी गई है क्या कुछ खबर है चलिए बिना किसी देरी के यहां पर देखेंगे कि वो नोटीस क्या है और परिक्षाई रद करने का जो उन्होंने कहा है वो क्यों रद की गई है सारी चीजों के उपर बात करेंगे तो यहां पर आपको प्रेस्ट ट्रस्ट ओफ इंडिया पी टी आई जो न्यूज है यहां पर आप देख सकते हो ब्ल्यू टिक के साथ यह वेरिफाइड एक आपका ट्विटर हैंडल है यहां पर आपको जो है दो ट्वीट यहां पर किये गए हैं और उन दोनों ट्वीट के अंदर आपको एंटेपीसी से रिलेटिड जो है आपकी जो समश्य है थी उनके बारे में आपको बताए गया है सबसे पहला था रिलवे एह है cory कमेटी टौ एंगजैमींन सीज और प्रोट्येस्टिं एस प्रपेरेंड्स पर्सीन बईस पर्सन ने कहा है कि जितने भी लोग क्या कर रहे हैं जितने भी लोग यहां पर आपका प्रोटेस्ट कर रहे है ना उन सब के लिए कमेटी बनाई जाएगी जिसमें कि आपकी मांगो को सुना जाएगा आपकी जो बाते हैं उनको रखा जाएगा और उनसे आपको कोई एक ऐसा रास्ता निकाला जाएगा जिससे जो एक प्रोटेस्ट है आपका खतम हो सके इसके आपके ट्रैक जाम किये जा रहे हैं ठीक है जिससाब से आपको देश वियापी जो ये आपके प्रोटेस्ट किये जा रहे हैं उसी के मद्दे नजर रखते वे आपका एंटेपी चुर लेवल वन का जो एक्जाम था वो यहां पर रद कर दिये गए हैं अब इनकी बाद में कम में आपने पढ़ा था उस कमिटे के बाद कोई एक निशकर्श निकाला जाएगा आपकी बातों को सुना जाएगा आपकी जो इंको और उसके बाद आपका जो सीब्रीट 2 एग्जाम है और जो आपका लैवल वन और गुरुबटी के जो आ आगया आने वाले एग्जाम रि अब आपको देखना होगा कि नई डेट कब देती है, कब क्या कमेटी बनती है, क्या ये कमेटी आपको सिर्फ लुभाने के लिए है, क्या ये कमेटी आपका प्रोटेस्ट खतम करवाने के लिए, क्या ये कमेटी सिर्फ आपको मुद्दे से भटकाने के लिए है, या क्या सच में ही आपकी मांगे सुनी जाएंगी और आपको आपके हक जो है वो आपको यहां पर दिया जाएगा यह तो आने वाला वक्त ही बताएगा पर अभी के लिए और इसी खबर के साथ आज के लिए इतना ही अगले किसी एक वीडियो में फिर मिलेंगे तब तक के लिए नमस्कार जैहिन